Hello everyone, welcome to my channel Ritz Cooking.
Friends, आज मैं बना रही हूँ palak ka creamy soup जो बहुत ही ज़्यादा tasty बनता है और इसके साथ मैंने जो कॉम्बिनेशन बनाया है यानी कि गार्लिक एंड कैश्यू का, वो इसके जो स्वाद को और चार गुना बढ़ा देता है। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। यहाँ पर हम लेंगे 250 ग्राम पालक। पालक को हमने साफ़ कर लिया है, यानी कि इसकी डंडी निकाल ली है और इसको चार से पाँच पानी से अच्छे से धो लिया है और धोने के बाद इसको हमने एक छन्नी में डाल दिया है ताकि इसका जो पानी है एक्स्ट्रा वो निकल जाए। अब हम लेंगे कढ़ाई, इसके अंदर हम सूप बना रहे हैं। इसमें हम डालेंगे एक चम्मच बटर। अगर आप बटर नहीं खाते तो घी या तेल ले सकते हैं, लेकिन जो सूप होता है वो बटर में ज़्यादा tasty बनता है। अब यहाँ पर हमने 10 से 12 कलियाँ लहसुन को एकदम बारीक बारीक कट कर लिया है, वो डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब डालेंगे एक बारीक कटा प्याज और इसको हम भूनेंगे। इसको हमको एकदम ज़्यादा लाल नहीं करना है, थोड़ा पिंक हो जाएगा जब तक हम इसको भूनेंगे। ये देखिए लहसुन और प्याज अच्छे से भून चुका है। अब इसमें हम डाल देंगे पालक और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको अच्छे से हिला देंगे ताकि ये इसके साथ मिक्स हो जाए अच्छे से। और अब इसमें हम डालेंगे 12 से 13 काजू अपने इसमें डाले हैं। हमने यहाँ पर किसी भी प्रकार का मैदा या cornflour यूज़ नहीं किया है, इसलिए हम काजू इसमें डाल दिए हैं। काजू से ये थिक भी होगा और इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़ा देगा, इसलिए हमने इसमें काजू डाला है। और इसको अच्छे से भून लेंगे। लगभग 10 से 12 मिनट तक इसको हम मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे ताकि जो पालक है वो अच्छे से पक जाए थोड़ी। ये देखिए पालक अच्छे से हो चुकी है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद इसको ग्राइंडर जार में डालेंगे। ये ठंडा हो चुका है। अब इसको हमने ग्राइंडर जार में डाल दिया। इस पर थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम पीस लेते हैं। ये देखिए पालक पीस चुकी है। अब वही कढ़ाई ले लेंगे और इसको छन्नी के अंदर छान लेंगे। आप चाहें तो बिना छाने भी यूज़ कर सकते हैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा नहीं निकलता है पालक। ये देखिए इसको हम अच्छे से छान लेते हैं। अब जार में थोड़ा सा पानी डाल के इसको अच्छे से डाल देंगे। ये देखिए ये अच्छे से छन चुका है। इसको अच्छे से हिला लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे दूध। यहाँ पर मैं 300 सौ एम एल दूध डाल रही हूँ, डेढ़ कप के करीब, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
गैस का फ्लेम हमने मीडियम रखा हुआ है। अब इसमें हम डालेंगे आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक। नमक और मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम पकाएंगे। पकाते हुए लगभग पाँच से दस मिनट हो चुके हैं और ये सूप हमारा बनकर तैयार हो गया है। आपको जितना थिक या पतला रखना है आप दूध उसके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे दो चम्मच क्रीम, इससे इसका टेस्ट और अच्छा हो जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर देते हैं। क्रीम डाल के इसको हमको बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, एक से दो मिनट रखेंगे क्रीम डालने के बाद। ये सूप बहुत ज़्यादा Tasty होता है और हेल्दी भी होता है। हमने इसमें मैदा और cornflour का यूज़ भी नहीं किया है, तो ये हमारा सूप बनकर तैयार हो गया है। अब हम बनाते हैं गार्लिक जो हमको फ्राई करके बनाना है। तो हमने यहाँ पर लहसुन को बारीक बारीक कट कर लिया है, इसको हम फ्राई कर लेते हैं थोड़े से तेल के अंदर। इससे जो सूप का टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है। आप एक बार इसको डाल के ज़रूर पीजिएगा। इसको हम फ्राई कर लेते हैं लहसुन को। इसको आपको एकदम बारीक बारीक ही कट करना है, मोटा कट नहीं करना है। ये देखिए लहसुन फ्राई हो चुका है, इसको प्लेट के अंदर हम निकाल लेते हैं। इसको आप प्लेट में निकाल के थोड़ा फैला लीजिए, तो ये ठंडा हो जाता है तो एकदम अच्छा सा हो जाता है, क्रिस्प हो जाता है, कुरकुरा सा हो जाता है। ये देखिए लहसुन फ्राई हो चुका है, इसको हम अलग रख देते हैं। यहाँ पर हम काजू को भी कट कर लेंगे, इसको भी हमको एकदम पतला पतला छोटा छोटा कट करना है। ये देखिए इस तरीके से काजू को हम कट कर लेते हैं। आप एक बार काजू और लहसुन डाल के जो गार्लिक फ्राई है वो डाल के ज़रूर पीजिएगा इस सूप को और फिर बताइएगा कैसा लगा। तो ये कट हो चुका है, अब हम सूप को सर्व करते हैं। तो इसको एक बॉल के अंदर डाल लेंगे। ये सूप बहुत ज़्यादा हेल्दी है, इसमें हमने किसी भी प्रकार का cornflour या मैदा का यूज़ नहीं किया है। इसके ऊपर हम क्रीम से थोड़ा सा गार्निश कर देंगे। ये हमारा palak ka creamy soup बनकर तैयार हो गया है। अब आप इसको खुद भी पीजिए और सबको पिलाइए और इसमें आप गार्लिक फ्राई और कैश्यू डाल के ज़रूर पीजिएगा और बताइएगा कैसा लगा।
अगर आपको इसी तरह नई नई रेसिपी सीखनी है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए। Thank you.